सर का पढ़ानी का जो तरीक है वो बहुत अच्छा है क्योंकि मतलब पढ़ाना और सीधे एक दम समझ में आ जाना जब मैं यहां पढ़ने के लिए आथा तो पहले दिन हुए हमको पदा चल गया था कि यहां पढ़ाय बहुत अच्छा हो रहा है नमस्कार मेहमीत चोरसिया और आप देख रहे हैं नलंदा दस्तक आज हम मौझूद हैं जहानावाद जिला के हुलासगंज बजार के अभिनंदन क्लासेस में और यहां पे दो दिन पहले मेजर टेस्ट का योजन हुआ था उसमें कुछ बच्चे टॉप के हैं उन लोगों को इस कोचिंग के जो संस्थापक हैं और उनके जो सहायक शिक्चक हैं हम उनसे बारत अलाप करेंगे कि यह जो टेस्ट आयोजन हुआ था उसका उदेश के अदा सर से हम बात करते हैं सर सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले तो अभिनंदन क्लासेस की तरफ से आप के निव चैनल नालंदा दस्तों को बहुत बहुत बधाई हो जो इस चोटे से जगह में और इस चोटे से कोचिंग में आपने आने का कश्ट किया सर मेरा सबसे पहला सवाल आप से ही है कि दो दिन पहले हाँ पर मेजर टेस्ट का योजन होजँआ था इसका उद्देश से क्या था इसका टेस्ट का मुख उद्देश ये था कि कोरोना काल के बाद जब सुल्ला अगस्त से जब क्लास का संचारन हुआ तो बच्चे कोरोना काल में और कोरोना काल के पहले ये बहुत अंतर असपस्ट दिखाई दे रहा था तो हम लोगों ने सोचा कि इसको टेस्ट के द्वारा ही अच्छा करवाया जा सकता है इससे पहले भी दो टेस्ट हुआ था और टेस्ट के द्वारा इनलों को बार बार प्रोथसाहित करकर के प्रेरना देदे करके ये कल ने मेजर टेस्ट का योजन हुआ जिसमें बच्चे जो है अपने लिंक पर आ गया है अपने पत पर आ गया है अब ऐसा उमीद जग रहा है कि विद्यार्थी अब अच्छा करेंगे पवंजी बताईएगा कि अभिनंदन क्लासेस में जो बच्चे टॉप कि हैं जो बच्चे अच्छे नंबर लाए हैं उनको आप क्या कहना चाहेगे उनको यही कहना चाहेंगे कि आगे चलके जो उनका एम है वो अच्छा से पकाड़ कर रखें और उसको कांटिनू करें जाए के जितने भी बच्चे उनको यहीं कहना चाहेंगे कि एक बार अभी नंदन में आकर देखे और जो यह के जो ऐसे बोला जाता है ऑविनन क्लास को टॉपरौ का जो लगाव अभी पसंद 10 को घजा जिए तो हमारे हां से बहुत सारे लड़िकिया ऐसे अधिक्तर बार कोच रहें कि कुछ लड़के भी इस थेत्र के आए जो टॉप कर सकें और इन टॉपरों से कुछ न कुछ सीखें कुछ स्टुडेंट भी बात करेंगे कि इनका क्या काना है क्या नाम हो अपका मेरा नम कुछी शर्मा है कुछी एक बात बताया कि अभिनंदन क्लासेज जो है औ कि अभिनंदन क्लासेज बेस्ट है इसमें आओ क्यूं बेस्ट है जैसे कि सर बता रहे हैं कि हैं से टॉप करते हैं तो सर का पढ़ाने का तरीका कैसा है क्योंकि यहां पर एक अच्छा गार्ड लाइन होता है एक टीचर बहुत अच्छे से हम लोगों साहिट करते हैं मोटि कि टेस्ट में फर्स्ट शेगंड ठड़ लाई थी क्या नम हो आपका शूती बादवाज सुरूती जैसे कि आप फर्स्ट लाई हैं 11 में कैसे करोना के बाद पढ़ाई की कि आप इस मुकाम को हासिल की है करोना के टाइम पर तो हर लोग घर पे ही थे उस टाइम में और तो क अब लोगो कব लियुड दियुड को अब शुर फर मैं यहाँ बहुत लोगों ने कहा कि कैमिट्री के लिए यहाँ जो लू है तो फिर मैं यहां यहां देखि कि हांसा मतलब सब्ढिखानी का पुल रहानी का जो तरीका है वह ःुछा है क्यूंकि मतलब पढ़ानी में तो पढ़ाई भी अच्छे से होती है। सेकेंड टॉपर हैं क्या नाम है कि सिखा कुमारी। सिखा जी बताई एक कि को रोना के बाद आप जैसे कि घर में थी पढ़ाई कर रही थी जैसे कि बताई कि ऑनलाइन क्लासे चलता था। तो इस दोरान आप अपने अपको कैसे मेंचे अपने पढ़ाई को कैसे मेंचे करा है। सब्सक्राइज करने क्लासे थी कि मैं भी घर पर ऑनलाइन स्टेडी की हूं। और फिर उसके बाद जब कोचिंग ओन हुए तो यहां अभी नदन क्लासेसे के बाद बेदा चला कि यहां बहुत अच्छे पढ़ाई होती हैं तो यहाँ और यहाँ जो सर है वो यहाँ जो टेस्ट होता है उससे भी मुझे बहुत अच्छा लगा कि बच्चों को टेस्ट दिया जाता है और बहुत मतलब मतलब को मोटिवेट करते हैं कि आप लोग टेस्ट दीजिए क्योंकि टेस्ट देने से क्या होता है कि हीजिटेशन जो है और भी भुलास्टगे में बहुत सारे कोचिंग संथान है। उसमें और इसमें अपको क्या डिफेरेंस देखती है। इसमें पहले तो मतलब मेरी बहन यहीं से पढ़ी है। और उसने मतलब बताई कि वहां बहुत अच्छा क्लास होता है। जिसमय कंवर अच्छाई होता है और सहर पढ़ने के बाद स्टिक थेंशने करते हैं यह संही इतलए नहीं कि पुरिछ बता नहीं एंट करता है तिर्फ तर्षिंग भी। Racing actually says जिस से मोटिवेट हो और फिर इहां का पकर आप कि यहां प्रभाई मतुलपाई मट intuitively दो महिना के बाद आपका एक्जाम है तो एक्जाम के लिए क्या क्या तयारिया चल रही है एक्जाम के लिए बोट छे चल रही है यहां सारा स्लेलबिद कम्पिलीट हो चुका है अभर रिवीजन चल रहा है और पर रिसम in डि़िशन लेते हैं और उसके बाद प्रायज राइज भी तरन होता है, इसे हम लोग मोटीवेट होते हैं. आपका क्या नाम हुआ? मेरा न न नीशा प्रभीन है. नीशा जी, जैसे की दो महीने के वाद आपका टेस्ट है, और सर जैसा की बताए की पिछले दो महीने के बाद, तो सर आप लोगों से क्या उमीद रखे हैं आप लोग भी टॉप कीजिएगा या फिर कुछ हो रहा है यहां कि यहां का गाइडलाइन भी अच्छा सर करते हैं और बताएं कि एक रूटीन से पड़ो दीन तो अच्छा रिस्पेक्ट की हैं कि हाँ यह सब कच्छा एगा नमब अब लोग 11 अब 12 अब लोग 12 में दोर महीना के बाद आपका एक्जाम है तो उसके लिए क्या के तैयारिया चल गई अभी तो तैयारिया चल रही है यहां का स्लेवस कंप्लीट हो चुका है तो रिवेजन यह चल रहे है एक छात्र है हैं चात्र से भी बात करेंगे भाई सा मेरा नाम दानिस अंसारी है दानिस जी बताइएगा कि सर का पढ़ाने का जो तरीका है अन सभी सिक्षकों से आप कैसे मतलब के डिफरेंश जब मैं यहां पढ़ने के लिए था तो पहले दिन हुए हमको पदा चल गया था कि यहां पढ़ाय बहुत अच्छा हो रहा है और क तो यहां पर आकर के देखें आप भी सायद ठड लाएं हैं पूरे एक्जाम है क्या नाम हो भाई सबापका मेरा नाम अंकित कुमार हुगा अंकित यह बात मतलब देखा जाए तो यहां पर जहानावाद का परमुख बाजार माना जाता है तो इस बाजार में अभिनंदन क् क्लासेस बहुत बढ़ियां क्लासेस है और यहां पर का माइंड क्लास चलता है जिसे टीचरों का बढ़ियां-बढ़ियां परदर्सन हो पता है और एक्स्ट्रेंट भी काफी बहतर कर रहे हैं और अब 12th में 11th में 11th में 11th में 10th का अप एक्जाम देख करके होंगे और सिले कि पहले करोना काल था उससे आदा विद्यारती तो पढ़े नहीं और टप तो होता ही है एक्जाम देना और यहां भी बहतर पावन सर बोल रहे हैं कि टप होता है लेकिन सर हैं तो आपको दिसा निर्देश करते हैं तो उस टप को इजी में कैसे आप करें वो पावन सर पढ किया यहां के कुछ चात्र थे उनसे बात किया इन लोग का कहना है कि अभिनेंदन क्लासे जो है अन सभी कोचिंग संधानों से बहतर इसलिए है क्योंकि यहां पे सवाल पुछने की अजादी होती है और सर सभी सवालों को बहुत अच्छे से बताते हैं हम ऐसे ही देश दु